तो चलिए इस क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन देख के आपको इनिशियल ऑब्जर्वेशन कुछ समझ में आने चाहिए। पहला ऑब्जर्वेशन ये है, पहले सेक स्क्वायर एक्स देख के ही समझ में आना चाहिए कि वो टेन एक्स का डेरिवेटिव है ना, पहला ये ऑब्जर्वेशन हो गया। जबकि सबसे पहला ऑब्जर्वेशन होना चाहिए कि ये डायरेक्ट कोई फॉर्मूला नहीं है ना, इंटीग्रेबल फॉर्म में नहीं है। खैर ये दूसरा ऑब्जर्वेशन होना चाहिए था कि सेक स्क्वायर एक्स जब भी आपको न्यूमरेटर में नजर आए इसका मतलब वो टेन एक्स का डेरिवेटिव है, टेन एक्स भी मौजूद है यहाँ पे, तो काफ़ी सीधी चीज़ है, है ना, सीधा सीधा काफ़ी आसान आपके पास ऑब्जर्वेशन है। तो यहाँ पे हम लोग क्या लिख लेंगे, tan x equals to से टी लिख लिया हमने, क्योंकि उसका डेरिवेटिव ऊपर पड़ा हुआ है। अब ये डेरिवेटिव क्या हो जाएगा टेन एक्स का, sec square x d x, और टी का वन हो जाएगा डी टी। अब पूरा का पूरा क्वेश्चन कन्वर्ट हो जाएगा आपका टी वेरिएबल वेरिएबल में, तो सेक स्क्वायर एक्स आपका पूरा का पूरा क्या हो गया, डी टी हो गया, upon square root of t square plus four. इस फोर को आप क्या लिख सकते हैं, टू का स्क्वायर। तो ये आपका कौन सा फॉर्म हो गया, वन आप वन अपॉन अंडर रूट क्या हो गया, टी स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर। ठीक है, तो ये स्टैंडर्ड फॉर्म हो गई आपकी one upon under root x square plus a square, और उसका आंसर होता है log of mod of t plus आपका क्या हो जाएगा, under root x square plus a square, और ए आपका टू है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका टी स्क्वायर प्लस टू का square mod close plus indefinite constant आपका क्या हो गया, सी हो गया। लेकिन टी आपका डमी वेरिएबल है, डमी वेरिएबल के टर्म में आंसर छोड़ते नहीं है, तो टी आपने क्या सब्स्टिट्यूट किया था, टी सब्स्टिट्यूट किया था टेन एक्स, तो ये हो गया आपका tan x plus square root of क्या हो जाएगा आपका tan square x plus two का स्क्वायर क्या हो जाएगा आपका फोर, मॉड क्लोज हो जाएगा, प्लस इनडेफिनिट कांस्टेंट आपका क्या हो गया, सी हो गया। That is your final answer.